prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है चार बजे की चार बड़ी खबरों का। उमेश पाल हत्याकांड में एक और आरोपी की मौत का मामला सामने आया है। हत्याकांड में शामिल शूटर साबिर के भाई जाकिर का शव मिला है। ये शव कौशाम्बी जिले के सरसों के खेत में मिला है। शूटर के भाई के हाथ पैर में चोट के निशान मिले हैं, जबकि कनपट्टी और एड़ियों में ब्लैक स्पॉट है। यही नहीं, पेट का आधा हिस्सा भी गायब है। इस शव की पहचान जाकिर की बहन ने की है। पुलिस की दबिश से बचने के लिए वो बलीपुर गांव में बहन के घर में छुपकर काफी दिन से रह रहा था। उसको डर था कि भाई का पता लगाने के लिए पुलिस उससे भी पूछताछ कर सकती है। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आसपास लगे सी सी टी वी की मदद से पुलिस सबूत खंगालने में जुटी हुई है। और इस खबर पर हमारे संवाददाता पवन पटेल हमसे जुड़ेंगे। पवन, उमेश पाल हत्याकांड में क्या कुछ अपडेट सामने आ रही है?
अगर पूरे घटना की सिलसिलेवार बात की जाए तो बीते चौबीस फरवरी को एम पी एम एल ए court से वापस लौटते समय उमेश पाल को दिन दहाड़े गोलियों से भूनकर मौत के घाट उतार दिया गया था।
जी
इस पूरे घटना को लेकर मुख्यमंत्री ने भी इस पूरे मामले को संज्ञान लिया और पुलिस की टीम लगातार इस मामले का खुलासा करने के लिए दिन रात मेहनत कर रही है और लगातार पुलिस की टीमें जो है अलग अलग शहरों में, अलग अलग जनपदों में भी दबिश दे रही है। अगर पूरे घटनाक्रम को देखा जाए तो पुलिस द्वारा करीब तेरह आरोपियों को नामजद किया गया है और इस पूरे घटनाक्रम के दौरान अभी तक पुलिस ने दो आरोपी को मुठभेड़ में मार गिराया है, जबकि एक आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है। आज बीते कल देर शाम को इस घटनाक्रम में मुख्य आरोपी साबिर का भाई जाकिर, उसका जो है संदिग्ध परिस्थितियों में कोखराज थाना क्षेत्र के महमदपुर गांव के खेत में उसका शव मिला है। हालांकि अगर पुलिस के अधिकारियों की माने तो अभी तक इसकी पूरी तरीके से आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं हो पाई है कि जाकिर की मौत किस तरह से हुई है, लेकिन उसके शरीर पर कई जगह चोट के निशान मिले हैं।
जी
हालांकि पुलिस के अधिकारी जो है पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है कि जाकिर की मौत किस तरीके से हुई है। अगर साबिर की बात की जाए तो साबिर इस पूरे घटना में मुख्य आरोपी के रूप में सामने आया है और जाकिर उसका भाई है। ऐसे में यह कड़ी जो है कहीं ना कहीं उमेश पाल हत्याकांड की ओर ले जाके जोड़ रही है।
जी
हालांकि जो पुलिस की टीमें है वो लगातार मामले को लेकर लगातार काम कर रही है और कई तरह के जो सबूत है वो पुलिस के हाथ है। कहा तो यह भी जा रहा है कि जल्द ही प्रयागराज में अपराधियों के ऊपर बड़ी कार्रवाई है वो भी सामने देखने को मिलेगी। हालांकि पुलिस की टीमें लगातार इस पे कार्य कर रही है। पूरे घटना को देखा जाए तो आज करीब पंद्रहवां दिन है।
जी
ऐसे में पुलिस के हाथ जो है वो अभी तक खाली है, क्योंकि घटना में जो नामजद आरोपी है वो अभी भी पुलिस की पकड़ से दूर है, लेकिन पुलिस की टीमें लगातार कार्य कर रही है और जल्द ही इस मामले पे बड़ी कार्रवाई देखने को मिलेगी।
जी
जी मयूरी।
जी जी पवन, अगर अभी देखें तो इस मामले में अतीक के बेटे और जो उनके साथी थे उन तक पुलिस नहीं पहुंच पाई है, इसको लेकर क्या कुछ कार्रवाई की जा रही है?
बिल्कुल, जैसे मैंने पहले अभी बताया कि इस पूरे घटना को लेकर आज करीब पंद्रहवां दिन है और ऐसे में पुलिस के हाथ पूरी तरीके से खाली है, क्योंकि घटना में शामिल करीब जो तेरह नामजद आरोपी है वो अभी तक पुलिस की पकड़ से दूर है।
जी
हालांकि पुलिस ने इस पूरे घटना में दो अभी तक इनकाउंटर किए और इनकाउंटर में जो दो अपराधी मारे गए हैं, पुलिस का कहना है कि उसमें से एक अपराधी है जिसने उमेश पाल को पहली गोली मारी थी तथा जो इसके पहले इनकाउंटर हुआ था, बताया गया कि उस घटना के दौरान यही आरोपी उस संदिग्ध क्रेटा कार को चला रहा था जिस क्रेटा कार से अपराधियों ने उमेश पाल को निकलकर गोली मारी थी। लेकिन अगर पूरे घटनाक्रम को देखा जाए तो अतीक एंड कंपनी को लेकर पुलिस की टीमें लगातार प्रयागराज सहित अन्य शहरों में, अन्य प्रदेशों में भी दबिश डाल रही है और लोगों को उठाया जा रहा है। तमाम ऐसे जो लोग हैं वो अभी तक पुलिस की पकड़ में है, जिनसे पुलिस पूछताछ कर रही है। लेकिन पूरे घटना के दौरान अभी तक जो मुख्य आरोपी है वो पुलिस की पकड़ से दूर है। हालांकि जो अतीक का बेटा जिसको नामजद किया गया है वो भी वो भी अभी तक पुलिस की पकड़ से दूर है और पुलिस लगातार उसके तलाश में जुटी हुई है।
जी
कयास लगाया जा रहा है कि जल्द ही पूरे घटना को लेकर प्रयागराज में बड़ी कार्रवाई पुलिस को देखने को मिलेगी। जी
जी जी पवन, देखें तो इस मामले में अतीक अहमद की भी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, उसको उत्तर प्रदेश लाने की तैयारी की जा रही है पूछताछ के लिए।
बिल्कुल, चूंकि ये जो मामला है ये पूरी तरीके से हाई प्रोफाइल मामला है, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी इस पूरे मामले को संज्ञान लिया है।
जी
उन्होंने सदन में भी इस बात को आ, बड़े जोर देकर कहा था कि इस घटना में शामिल जितने भी आरोपी हैं उनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और उनकी जो एक सबसे बड़ी बात थी सदन में कही गई कि घटना में शामिल सभी आरोपियों को मिट्टी में मिला दूंगा। तो ऐसे में अभी तक जो पुलिस की कार्रवाई हुई है, पुलिस ने तीन अलग अलग आरोपियों के घर में ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की है, उनको घर को बुलडोजर से गिरा दिया गया है। घटना के दौरान घटना में शामिल दो आरोपियों को पुलिस ने मुठभेड़ में मार गिराया है। लेकिन जिस तरीके से अभी कार्रवाई है वो हालांकि सवालों के घेरे में जरूर है, क्योंकि इस पूरे घटना के दौरान करीब तेरह आरोपी नामजद किए गए हैं और पुलिस की टीमें अभी तक उन आरोपियों को नहीं पकड़ पाई है जो मुख्य रूप से चेहरे सामने आए थे, चाहे वो अतीक के लड़के के ऊपर नामजद का आरोप हो और चाहे अन्य जो आरोपी हो, चाहे इस पूरे मामले को लेकर गुड्डू बमजात जैसा एक अपराधी का नाम भी सामने आया है, जिसके बारे में कहा जाता है कि गुड्डू बमबाज महज पांच मिनट में बम बना लेता है।
जी जी
और जिस पूरे घटना के दौरान जो सी सी टी वी सामने आया था उसमें भी साफ तौर पे देखा गया है कि किस तरीके से सरेराह गोली और बम चलाए गए हैं। तो लगातार ये जो कार्रवाई है, हालांकि इसके अगर पूरे घटना को देखा जाए तो मृतक उमेश पाल के जो परिजन है वो पुलिस की कार्रवाई से संतुष्ट जरूर है, लेकिन बातचीत में उन्होंने अपने इस दर्द को जरूर बयां किया है।
जी
उनका कहना है कि जब तक इस पूरे घटना के सारे आरोपी मिट्टी में नहीं मिल जाते हैं उनके परिवार को न्याय नहीं मिलेगा।
जी
लेकिन पुलिस की कार्रवाई है वो अभी तक लगातार जो है वो जारी है। हालांकि ये कहा यह भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में और जो अन्य आरोपी है उनके घरों पर बुलडोजर चलेगा या अन्य जो आरोपी है पुलिस उनको पकड़ेगी या किस तरह से कार्रवाई होगी, ये तो अभी कहने वाली बात होगी। लेकिन लगातार जो कार्रवाई है वो और जारी है और जल्द ही कयास लगाया जा रहा है कि बड़ी कार्रवाई देखने को मिलेगी।
जी
जी मयूरी।
पवन, प्रयागराज के अलावा और किन शहरों में इस मामले को लेकर दबिश दी जा रही है?
बिल्कुल, जैसा अभी आपने सवाल किया था कि कहा जा रहा है कि अतीक अहमद को साबरमती जेल से प्रयागराज लाया जाएगा, तो इस पूरे घटनाक्रम को देखा जाए तो प्रयागराज सहित अन्य कई प्रदेशों में भी अतीक के तार जुड़े हैं।
जी जी
चाहे अगर बीते दिनों की बात की जाए तो लखनऊ स्थित एक अपार्टमेंट से अतीक की दो महंगी गाड़ियां बरामद होना, अतीक के गुर्गों का बिहार में लोकेशन मिलना, तमाम ऐसी बातें हैं जो सोशल मीडिया के माध्यम से अफवाहों का भी रूप ले रही हैं, क्योंकि हाई प्रोफाइल मामले में तमाम तरह की चर्चाएं हैं, वो आम बात है और तरह तरह की चर्चाएं की जा रही हैं।
जी
हालांकि आधिकारिक रूप से इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है कि अतीक अहमद को कब और कैसे साबरमती जेल से यहां लाया जाएगा, लेकिन लगातार जो कार्रवाई है वो अतीक एंड कंपनी के इर्द गिर्द घूम रही है और कहा यह भी जा रहा है कि प्रयागराज सहित कई अन्य शहरों में भी अतीक के करीबियों, अतीक के गुर्गों पर कार्रवाई होगी। जी मयूरी।
जी धन्यवाद पवन तमाम जानकारियों के लिए। बिहार में राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। एक के बाद एक केंद्रीय जांच एजेंसियां लालू पर शिकंजा कसना शुरू कर चुकी हैं। जमीन के बदले नौकरी मामले में ई डी ने कार्रवाई शुरू कर दी है। लालू के परिवार से जुड़े पंद्रह ठिकानों पर ई डी ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है। पूरा मामला बताते चलें कि लालू दो हज़ार चार से दो हज़ार नौ के रेल मंत्री रहते हुए लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ था। नौकरी के बदले जमीन लेने के घोटाले में लालू और उनके परिवार वालों पर रेलवे में नौकरी दिलाने के बदले जमीन लेने का आरोप है। इस मामले में सी बी आई ने मई दो हज़ार बाईस में लालू और उनके परिवार के सदस्यों पर भ्रष्टाचार का केस दर्ज किया था। गौरतलब है कि जमीन के बदले नौकरी मामले में सी बी आई टीम ने लालू प्रसाद यादव को पूछताछ की थी। सी बी आई की टीम ने लालू यादव से लगभग पांच घंटे पूछताछ की थी। इसी मामले में लालू की पत्नी राबड़ी देवी से पटना स्थित उनके निवास पर भी पूछताछ की गई थी। आपको बता दें कि इससे पहले I R C T C case में भी ई डी की एक टीम लालू के करीबी के घर पहुंची थी। सी बी आई के बाद अब प्रवर्तन निदेशालय ने लालू के परिवार वालों के दिल्ली स्थित ठिकानों पर छापेमारी की है। और इस खबर पर हमारे संवाददाता पटना से मंजीत सिंह हमसे जुड़ेंगे। मंजीत, लालू यादव की लगातार मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, अब उनके करीबियों पर सी बी आई और ई डी का शिकंजा कसता नजर आ रहा है।
जी मयूरी, आपको बता दें कि लालू के साथ साथ जो उनके करीबी हैं सभी लोगों यहाँ छापेमारी चल रही है। जैसे आपको बता दूं, अभी अबू जो दुजाना है उनके आवास पे भी और ऑफिस पे छापेमारी चल रही है। आपको बता दें कि बिहार से जो बाहर राज्यों में जैसे दिल्ली हो गई और कई जगहों पे है, उन जगहों पे भी छापेमारी चल रही है। जैसे होटल हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, इन सभी जगहों पे छापेमारी चल रही है। आपको बता दें कि आ, आ, जो मामला है वो जमीन को लेकर है, जो जमीन ले, लेकर और नौकरी देने की मामला बताई जा रही है। और आपको बता दें कि इस मामले में लालू प्रसाद खुद लालू प्रसाद यादव उनके और उनके जो बेटियां हैं उनके भी आवास पे जो है कि बेटियां हैं उनके आवास पे और उनके जो स्थानीय जगह हैं वहां पे भी छापेमारी चल रही है।
मंजीत, लालू प्रसाद यादव के परिवार पर क्या कुछ आरोप हैं?
जी, बस वही आरोप आपको बता दें कि जो लालू प्रसाद जो जमीन लेकर और नौकरी दिए हैं उस जमीन को भी जमीन जो है कि उनके परिवार को रजिस्टरी कर दी गई, माने लिख दी गई थी, उसी को लेकर जो है कि ई डी छापे लगातार जारी।
जी मंजीत, अभी और कहां-कहां ई डी की कार्रवाई देखने को मिल सकती है? अभी तक कहां-कहां ई डी की कार्रवाई हो चुकी है?
आपको आपको बता दें कि जैसे पटना पटना के कई माने पट, पटना से लेकर अभी पंद्रह जगहों पे पंद्रह स्थानों पे जो है कि ई डी की छापेमारी चल रही है। और आपको बता दें कि आ, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बता दें आपको मुंबई, दिल्ली और अन्य जगहों पे जो है कि छापेमारी चल रही है जो इनके करीबी है।
जी धन्यवाद मंजीत तमाम जानकारियों के लिए। दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की मुश्किलें बढ़ गईं। ई डी ने सिसोदिया से करीब पंद्रह घंटे तक पूछताछ की। पूछताछ के बाद मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया गया। इस पर राजनीतिक गलियारों में सियासत तेज हो गई है। छोटे बड़े नेता अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। दिल्ली शराब नीति केस में गिरफ्तार मनीष सिसोदिया को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने पेश करने का आदेश दिया है। तीन दिन की कड़ी पूछताछ के बाद ई डी ने नौ मार्च को अरेस्ट किया था। इसके बाद जांच एजेंसी ने कोर्ट से उनकी दस दिन की हिरासत मांगी थी। इसके पहले सी बी आई ने छब्बीस फरवरी को उन्हें अरेस्ट किया था। इस मामले में मनीष की जमानत याचिका पर दोपहर सात दिन की सी बी आई रिमांड के बाद कोर्ट ने छह मार्च को सिसोदिया को बीस मार्च चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेजा था।
सी बी आई हो, ई डी हो, ये सब सरकार के पले हुए तोतों की तरह काम कर रहे हैं। सरकार जब चाहती है, जिसके पीछे चाहती है, वो छोड़ देती है। इनको देश की जनता से, देश के भविष्य से नहीं मतलब है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि मनीष सिसोदिया जी वो इंसान हैं जिन्होंने एक शिक्षा क्रांति पूरे देश में ला के कीर्तिमान बनाया है और मोदी जी के सामने पूरी चट्टान की तरह खड़े हुए हैं। अब इसके पीछे की मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आपने सुना होगा बहुत पहले जब चाय बेचने वाले को प्रधानमंत्री हम लोगों ने बना दिया, उसके बाद से वो सब कुछ बेचते चले जा रहे हैं। आकाश से लेके पाताल तक उन्होंने सब कुछ बेच दिया। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि वो इसी बेचने के क्रम से सब बेचते जा रहे थे, बेचते जा रहे थे। फिर उन्होंने सोचा क्यों ना अब हम खेत और किसानों को बेच दें। तो किसान इनसे डरने वाले इसलिए कि क्योंकि किसानों के पास होता है डंडा और वो उनको पता होता है कि कैसे मरकहे बैल को भगाना है, तो वहाँ से ये भगा दिए गए। इनकी पूरी प्लानिंग थी कि जो सरकारी स्कूल हैं उनको ये प्राइवेट करके प्राइवेट हाथों में दे दें और वो प्राइवेट स्कूल भी बेच देंगे किसी न किसी कंपनी को, अपने दोस्त अडानी को बेच दें। उस सब को रोकने के लिए इन्होंने मनीष सिसोदिया जी को जेल के अंदर डाला हुआ है। और इन्होंने सिर्फ मनीष सिसोदिया जी को जेल के अंदर नहीं डाला हुआ है, इन्होंने पूरी शिक्षा व्यवस्था को जेल में डाल दिया है, कई करोड़ बच्चों के भविष्य को जेल में डाल दिया है। और ये पूरी चीज़ जनता जान रही है। आने वाले टाइम में ये बहुत ज़्यादा हताश हैं। जिस तरह से आम आदमी पार्टी काम कर रही है और अपने कीर्तिमान बनाती चली जा रही, उससे पूरी भारतीय जनता पार्टी घबरा गई है और इनको समझ में नहीं आ रहा है क्या करें।
तो जब सबूत सारे मिल गए और करोड़ों रुपए का लेन देन हुआ है और शराब नीति अगर सही थी तो उसको वापस क्यों लिया है? सीधी सी बात है कि बिना तथ्यों के सी बी आई कभी कार्रवाई नहीं करती है और ई डी तभी आती है जब उसमें कैश का ट्रांजैक्शन होता है। तो ये दोनों एजेंसियों ने अगर उनको गिरफ्तार किया है तो मनीष सिसोदिया जी और साथ में उनके जो नेता अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर एक बड़ी जो है क्वेश्चन मार्क लगता है कि जो शुचिता और सुशासन को की बात करके अन्ना हजारे का आंदोलन को हाईजैक करके सत्ता में आए थे, वे भी भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और खाली झूठा प्रत्यारोप आरोप लगाने का, का उनका का कार्य रह गया है। उन्हें कोर्ट का सामना करना चाहिए, कोर्ट उनको न्याय देगा। देश का नेतृत्व इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, जिनका बेदाग कैरियर रहा है, देश की सीमाएं सुरक्षित हैं और गरीबों के कल्याण के लिए वो काम कर रहे हैं। गरीबों में और जनता में उनकी लोकप्रियता अपार बढ़ी हुई है, उनके मुकाबले कोई नेता नहीं है। तो आप इकट्ठे हो जाइए या अलग अलग हो जाइए, उससे भारतीय राजनीति में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
इस खबर पर हमारी संवाददाता सुहानी हमसे जुड़ेंगी। सुहानी, मनीष सिसोदिया मामले में अभी तक क्या कुछ अपडेट है?
कि दिल्ली के जो पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को छब्बीस फरवरी को सी बी आई ने आठ घंटा के जांच के, के जांच पड़ताल के बाद उनको गिरफ्तार कर ली। वहीं अब उनको कल यानी बृहस्पतिवार को छह घंटे की पूछताछ के बाद ई डी ने भी उन्हें गिरफ्तार किया है।
जी
उनका मानना है, सी बी आई और ई डी का साफ तौर पर कहना है कि सरकारी जो संपत्ति थी एक सौ चौवालीस करोड़ का मनीष सिसोदिया ने घोटाले किए हैं और इसी को लेकर आज उन्हें जमानत के लिए आज जो जो राज्य रेवेन्यू कोर्ट में उनकी पेशी थी और उन पे सुनवाई होनी थी और इसको लेकर दो बजे सुनवाई भी हुई। उनका साफ तौर पर कहना है कि जो मनीष सिसोदिया हैं वो पूछताछ में उन पे सहयोग नहीं कर रहे हैं और तमाम ऐसे जो साक्ष्य उनके इनके उनके खिलाफ था, जो भी सबूत था उन्होंने नष्ट किया। यहाँ तक कि चौदह फोन नष्ट किए हैं और तमाम ऐसे सिम कार्ड है जिन्हें उन्होंने नष्ट कर दिया है और ऐसे तमाम उनके जो खिलाफ उनके जो सबूते हैं वो सी बी आई और ई डी जो है कोर्ट को दिखाई और उनसे सामना भी किए।
जी
यही दूसरी तरफ उनकी जो पार्टी है उनका यही कहना है कि ये पूरी तरह से बेबुनियादी है। मनीष सिसोदिया ऐसा कुछ काम नहीं कि वो एक शिक्षा मंत्री है और वो शिक्षा के लिए आगे जो हमारे देश को बढ़ा रहे थे और इसी को देखते हुए बी जे पी डर गई और इसी को लेकर वो तमाम ऐसे चालें चल रही है। पहले सी बी आई बुलाई, अब उसको लगा कि अब मनीष सिसोदिया आज छूट जाएंगे तो उसी को लेकर उन्होंने ई डी की भी बैठक बुला दी और ई डी से गिरफ्तार कर दिया। तो इससे मनीष सिसोदिया से जो बी जे पी सरकार है वो डर गई है और इसीलिए वो तमाम ऐसे सबूते और तमाम ऐसे गवाह इकट्ठा करके उनको फंसा रही है।
जी
तो ऐसे तमाम जो है बी जे पी की तरफ से भी इल्जाम लग रहा है और आपके भी जो नेता हैं और तमाम ऐसे प्रवक्ता और अरविंद केजरीवाल का कहना है कि वो एक प्रहलाद है, शिक्षा के लिए प्रहलाद को माना जाता है क्योंकि भगवान ऐसे है जो कि तमाम ऐसे शिक्षा को बढ़ाने के लिए भारत में वो प्रेरित कर रहे थे, लेकिन जो बी जे पी सरकार है वो डर गई है और इसीलिए उनको जेल कर दी है। और ऐसे आपको बता दें कि उनके जो नेता हैं उनका ये भी उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया है कि मनीष सिसोदिया को तिहाड़ जेल में जान से मारने की भी साजिश की जा रही है।
जी सुहानी, मनीष सिसोदिया ने तिहाड़ जेल से देश के नाम एक चिट्ठी लिखी है, उस चिट्ठी में क्या कुछ है?
जी जी मयूरी, आपको बता दें कि उस चिट्ठी में उन्होंने लगातार ये क्या कहा गया था कि जो सी बी आई जो शराब नीति वर्सेस शिक्षा, और उन्हें उनका साफ तौर पर कहना है कि मैं शिक्षा के लिए जो अपने देश में आगे प्रगति करना चाहता था, लेकिन जो बी जे पी सरकार है उनको डर हो गया क्योंकि बी जे पी सरकार जो है अब पूरी शिक्षा को सरकारी से लेकर प्राइवेट सेक्टर में बदलना चाहती है और इसी के लिए वो मुझे इस सब चीज़ों में फंसा रही है और ऐसा कोई मैंने गुनाह नहीं किया है।
जी
वो तमाम ऐसे अपने अपने के लिए उन्होंने तमाम सवाल किए, तमाम उन्होंने बोला भी और उनका ये भी कहना है कि हमको इस जेल में ऐसे ऐसे सेल में रखा गया है जहां पे बड़े बड़े अपराधी रहते हैं और मुझे यहाँ पे जान से भी मारने की कोशिश किया जा रहा है।
जी
लेकिन वहीं दूसरी तरफ बी जे पी सरकार कहना है कि आखिर जो तिहाड़ जेल वो किसके प्रशासन में आती है और जब केजरीवाल की ही सरकार के जब ये जो तिहाड़ जेल आती है तो आखिर उनको डर क्यों लग रहा है, क्यों ऐसा उनको हो रहा है। तो ऐसी तमाम जो इल्जाम है वो दोनों तरफ से लग रहा है। अब देखते हैं कि आगे इस पे क्या कार्रवाई होता है।
सुहानी, इस पूरे मामले पर आम आदमी पार्टी अब क्या कुछ रुख अपना सकती है आगे?
जी मयूरी, आपको बता दें कि जो ये आम आदमी पार्टी है वो कहीं ना कहीं अब धर्म से इस पूरे मुद्दे को जोड़ रही है।
जी
कुछ दिन पहले उनके जो नेता अभी जो अब उनके लिए है उप मुख्यमंत्री का जो पद ग्रहण की, उनका कहना है कि जो मनीष सिसोदिया हैं और चाहे राजेंद्र जैन हैं, उन वो कहीं ना कहीं भगवान जैसे चौदह वर्ष के वनवास गए थे उसी तरह मनीष सिसोदिया जी भी गए, वो जरूर वापस लौट के आएंगे क्योंकि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है।
जी
जो भी सबूत है ये बीजेपी जो अपने से बना रही है, ना कोई सी बी आई के पास सबूत है ना ईडी के पास सबूत है, ये सिर्फ एक साजिश रचा जा रहा है। क्योंकि जो चुनाव आने वाला है दो हज़ार चौबीस के, तो कहीं ना कहीं अब जो बीजेपी है वो डर गई है कि ये हमारे बराबरी का पार्टी होती जा रही है और कहीं ना कहीं हम मुझे नुकसान पहुंचा सकती है, इसीलिए ये पूरे ये एजेंडा जो है बीजेपी रच रही है।
जी
और कहीं कभी ना कभी जो वनवास से लौट कर मनीष सिसोदिया जी आएंगे, अपना कार्यभार संभालेंगे। तो उसी तरह हम लोग भी कह रहे हैं, वही केजरीवाल का भी कहना है कि प्रहलाद की भूमिका में हम मनीष सिसोदिया को देखते हैं। तो ये पूरे जो उनका कानून है वो, वो पूरे नी, ये नीति को ये पूरे नीति को उन्होंने धर्म से जोड़ रहे हैं। क्योंकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो देश प्रदेश में जो चुनाव हो रहा है कहीं ना कहीं केजरीवाल और मनीष सिसोदिया विक्टिम कार्ड धर्म जो धर्म के नाम पे खेल रहे हैं कि उनसे उन चुनाव में उनका सहायता मिल सके। तो ऐसे जो अब देखते हैं कि केजरीवाल इस पे और क्या अपना रणनीति अपनाते हैं और क्या कदम उठाएंगे मनीष सिसोदिया के लिए।
जी सुहानी, तो देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। महिला आरक्षण बिल पर तेलंगाना के सी एम के सी आर की बेटी कविता आज दिल्ली के जंतर मंतर पर महिला आरक्षण बिल की मांग को लेकर एक दिन की भूख हड़ताल कर रही हैं। वे संसद के बजट सत्र में महिला आरक्षण बिल लाने की मांग कर रही हैं। उनके साथ आप, Akali Dal, P D P, T M C, J D U, N C P, C P I, R L D, N C और समाजवादी पार्टी समेत सत्रह विपक्षी दलों के नेता भी मौजूद हैं। लेकिन इस प्रदर्शन में कांग्रेस को दूर रखा गया है। बता दें कि बारह राजनीतिक दलों की सदस्य इस अनशन में शामिल हैं। इस अनशन को विपक्ष का शक्ति प्रदर्शन माना जा रहा है। इस विधेयक के अनुसार लोकसभा में तैंतीस फीसदी सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होनी चाहिए। दिल्ली के जंतर मंतर पर बिल को लेकर प्रदर्शन हो रहा है। महिला आरक्षण बिल को लेकर शांति प्रदर्शन हो रहा है।
बता दें, इस पूरे प्रदर्शन में सत्रह विपक्षी दलों के नेता भी मौजूद हैं। वहीं कांग्रेस को इस प्रदर्शन से दूर रखा गया है। दिल्ली के जंतर मंतर में बिल को लेकर लगातार प्रदर्शन हो रहा है और इस खबर पर हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमसे जुड़ेंगे। गौरव, महिला आरक्षण को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर में धरना हो रहा है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर धरना दे रही है धरना दे रही है भारत राष्ट्र समिति की प्रमुख के सी आर यानी तेलंगाना के मुख्यमंत्री के सी आर की बेटी k kavitha.
जी
मामला इसलिए संवेदनशील यहाँ पर है क्योंकि अगर हम बात करें दिल्ली की आबकारी घोटाले को लेकर तो k kavitha से भी पूछताछ की तैयारी चल रही है और उनसे पूछताछ हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर यह भी देखा जा रहा है कि जहाँ पर एक तरफ ई डी की जद में आ चुकी है, ई डी पूछताछ कर रही है और भी पूछताछ यहाँ उम्मीद जताई सकती है, हो सकता है गिरफ्तारी भी हो सकती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर दूसरी तरफ k kavitha जंतर मंतर बैठकर संसद में और विधानसभा में महिला आरक्षण की बात कर रही है, महिला के यहाँ पर प्रतिनिधित्व बढ़ाने की बात कर रही है और कहीं ना कहीं ये ये स्पष्ट कर रहा है कि जो व्यवस्था है उसके अलग k kavitha यहाँ पर सरकार के विरुद्ध एक प्रकार से आंदोलन उनका शुरू हो चुका है और इसके माध्यम से वो संदेश देना चाह रहे हैं कि महिला सशक्तिकरण को देखते हुए यहाँ पर आरक्षण बहुत जरूरी है, खासकर संसद और अलग राज्यों की विधानसभा में महिला आरक्षण होना चाहिए, क्योंकि आरक्षण ना होने की स्थिति में महिलाओं को एक तरीके से प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है और महिला महिलाओं की बात को कैसे यहाँ पर रूबरू कर सकती है, महिलाओं को बैठकर कैसे कहेगी, एक मंच जरूरी है और इसके शरण में महिला आरक्षण होना चाहिए।
जी
जी मयूरी,
गौरव, इस धरना में कितनी संख्या में लोग शामिल हैं, कौन कौन से दल मौजूद हैं?
देखिए अगर बात करें मयूरी तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दल भी शामिल है, पर यहाँ पर कांग्रेस की दूरी जरूर यहाँ पर सोचने वाली है कि कांग्रेस की यहाँ पर दूरी अगर हम बात करें तो यहाँ पर उद्धव ठाकरे की भी शिवसेना के भी लोग आए हैं, किसी त्यागी भी यहाँ पर आए, जनता यूनाइटेड से अगर हम बात करें तमाम अकाली दल से भी यहाँ लोग आए हैं, आम आदमी पार्टी sanjay singh यहाँ पर समर्थन देने पहुंचे हैं।
जी
इसके अलावा अगर बात करें समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी से पूजा शुक्ला यहाँ पर समर्थन देने पहुंची है। पर सबसे महत्वपूर्ण बात है कि सभी पार्टियों के द्वितीय दर्जे के जो नेता है वहां गए, महत्वपूर्ण नेता वहां पर नहीं गए, कारण क्या है?
जी
इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात है कांग्रेस अब तक उस धरने में क्यों नहीं पहुंची है, समर्थन क्यों नहीं किया है?
तो गौरव, क्या वजह है कांग्रेस को इस धरने से अलग रखा गया है?
क्योंकि अगर हम बात करें तो समर्थन देने की बात करें तो नहीं, कांग्रेस धरने से अलग नहीं गई है, सबसे ज्यादा धरने समर्थन मांगे है। तो आपको बता दूं जब मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी हुई थी, गिरफ्तारी होने के बाद यहाँ पर दस से बारह पार्टियों के समर्थन पत्र वहां पर गया था और कहा गया था कि गिरफ्तारी गलत है और मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार करना एक प्रकार तानाशाही है।
जी
उसके बाद उम्मीद जताई जा रही थी शायद इस पर कुछ परिवर्तन होगा या इस पर बात रखी जाएगी, विपक्ष एकजुट होगा मनीष सिसोदिया वाले मामले पर, पर विपक्ष एकजुट तो नहीं हुआ, पर निश्चित रूप से जिस तरह यहाँ पर पत्र जारी हुए थे, पत्र के माध्यम से विपक्ष एकता नजर जरूर आई थी।
जी
उसके बाद यहाँ पर k kavitha भी धरने पर बैठी है, तमाम नेता यहाँ पर आए, कांग्रेस की दूरी यहाँ पर स्पष्ट करते हैं कहीं ना कहीं कांग्रेस ने भी जो सिसोदिया गिरफ्तारी हुई है या जो ईडी की जो छापेमारी चल रही है या आबकारी नीति को लेकर कि कविता पहले पूछताछ हुई है, तो कहते हैं कांग्रेस भी यहाँ पर संशय में है कि इनको समर्थन दिया जाए या ना दिया जाए।
गौरव, जिस तरह से तमाम दल महिला आरक्षण को लेकर इकट्ठा हुए हैं, धरना कर रहे हैं, ये धरना कब तक चलेगा?
देखिए, धरने की आज शुरुआत हुई है। धरना कितने दिन होता है, दस दिन होता है, पांच दिन होता है या धरना कंटिन्यू रहता है, वो देखने वाली बात है।
जी
सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ बात यह है कि धरना की रूपरेखा क्या रहेगी, धरने का प्रभाव क्या पड़ेगा, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण बात है k kavitha इस समय धरना दे रही है जब आबकारी नीति को लेकर लगातार कार्रवाई जारी है और मनीष सिसोदिया जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है।
जी
आज सी बी आई ने भी उनके दस दिन की रिमांड मांगी, तो कहीं ना कहीं इस समय में उनका जो धरना करना कितना सफल होता है, धरना कितना लंबा जाता है, उसके पहले हो सकता है उनको पूछताछ के बुला दिया जाए या हो सकता है उनकी गिरफ्तारी भी यहाँ पर हो सकती है।
जी गौरव, ये तो देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। चार बजे की चार बड़ी खबरों में इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।